नमस्ते दोस्तों, Secret of Ultimate Living में मैं मिताली आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हर बार की तरह हमारे साथ डॉक्टर सचिन हमारा मार्गदर्शन करने के लिए स्टूडियो में उपस्थित है। मैं उनका भी बहुत बहुत तहे दिल से स्वागत करती हूँ। नमस्ते, om shanti.
om shanti.
जब हम चर्चा कर रहे थे पिछली बार कि जब आंतरिक स्ट्रगल बहुत होता है तो हमें किसी की मदद की आवश्यकता होती है, पर कई हम ऐसे भी व्यक्ति देखे हैं जो मेरे संपर्क में आए हैं, जो थोड़ा सेंसिटिव होते हैं, बार बार हिचक होती है उनको अंदर से कि हम बार बार पूछे, उनको कैसे डिस्टर्ब करें और कैसे डिस्टर्ब करें, इसीलिए कई दिनों तक वो फ़ोन भी नहीं करते हैं या मदद नहीं मांगते हैं, तो फिर वो और कैसे मदद प्राप्त कर सकते।
इसके कई सारे तरीके हैं। ऐसे लोग होते हैं जो बहुत सेल्फ कॉन्शियस होते हैं या बचपन में उनका अपब्रिंगिंग ऐसे हुआ रहता है कि ज़्यादा किसी को परेशान नहीं करने का।
हम्म। हम्म।
जैसे एक छोटा बच्चा होता है, बार बार मम्मी के पास जाता है, मम्मी ये, मम्मी हो, मैं तो चुप, अभी और कुछ पूछने का नहीं, पूछेगा तो मार पड़ेगी। तो बचपन में उसका ऐसे प्रोग्रामिंग अगर हो चुका है कि ज़्यादा पूछेंगे तो मार पड़ेंगे, इसलिए वो पूछने से ही डरते हैं, उनके अंदर वो प्रोग्राम चला गया।
हम्म।
तो बड़े होने के बाद भी उनके बिहेवियर में वो संकोच रहता है हमेशा कि कैसे बोले हम, कैसे बात करें, इनको अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा, इसमें काफ़ी टाइम चला जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उसमें बीमारी भी बढ़ने लगती है और ये अंदर ही अंदर उसको कैसे कहते हैं कि घुटते रहते हैं, अंदर चोकअप फीलिंग आ जाती है।
हम्म।
तो ऐसे लोगों को बहुत मदद की ज़रूरत होती है। ऐसे लोगों के लिए दूसरा एक तरीका है, और सबसे अच्छी बात है कि उनको ये प्रोग्राम को बदलना है, है ना, अपने आप से बात करने की। बचपन में मैं छोटा था, मेरे पास ताकत नहीं थी, क्योंकि मेरे से बड़े लोग थे, मम्मी पापा या अंकल, जिनके पास बहुत ताकत थी, अगर मैं कुछ बोलूँ तो मुझे मार सकते थे।
हम्म।
लेकिन अभी तो मैं बड़ा हो चुका हूँ और बचपन का समय अलग था। अभी मैं अपनी बात को मेरे को कहना चाहिए अच्छी तरह से, क्योंकि मुझे तकलीफ हो रही है और मुझे मदद की ज़रूरत है। अगर मैं चुप रही तो बीमारी और बढ़ेगी और हो सकता है कि मैं जिस घर में हूँ मेरे वजह से और भी लोग परेशान हो सकते हैं, या मैं जिस ऑफिस में हूँ वहाँ पर भी मेरा ये स्वभाव मुझे तकलीफ दे सकता है।
हम्म।
तो ऐसे लोगों को अपने आप को बात करके अपने आप को इस परिस्थिति से निकालना चाहिए। उनको ये कहना चाहिए अपने आप से कि नहीं, अभी मैं बड़ी हो चुकी हूँ, बड़ा हो चुका हूँ, बचपन का वो समय अलग था, अभी मैं अपनी बात को अच्छी तरह से कह सकता हूँ, मुझे किसी से डरने की आवश्यकता नहीं है जब तक मैं अच्छी तरह से अपनी बात को लोगों के सामने रखता हूँ। समस्या किसी के भी जीवन में आ सकती है और समस्या के वक्त जब हम खुद अपनी शक्ति से नहीं निकल पाते हैं तो समझदारी इसमें है कि दूसरों से मदद लेनी चाहिए।
जी।
डायरेक्ट प्रोफेशनल लोगों के पास जाने के बजाय जो अनुभवी लोग हैं और जो पॉजिटिव लोग हैं उनके पास में जाके बात करो। ऐसे लोगों के दोस्त भी मैंने देखा कम होते हैं, है ना, फ्रेंड्स भी कम होते हैं।
ये बहुत कम होते हैं। हम्म।
तो जो भी, जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं जिसके ऊपर आपका विश्वास है, आप उनसे ओपन अप हो जाइए, अपने दिल की बात कह दीजिए। अभी Brahma Kumaris सेंटर्स पर ऐसे बहुत सारे बहनें भाई जो अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं, लेकिन जैसे हमारे पास आते हैं वो जैसे ओपन होते हैं उनको एक हल्कापन महसूस होता है कि ये बात इतने दिनों से मेरे अंदर थी। और वो व्यक्ति जब वो परिस्थिति में फंसा हुआ रहता है तो वो खुद अपने आप को साक्षी होके नहीं देख पाता है, इसलिए उसको सॉल्यूशन नहीं मिलता है। जब हमारे सामने वो बात रखते हैं तो हम साक्षी होकर उस परिस्थिति को अच्छी तरह से देखते हैं और सॉल्यूशन देते हैं। इसलिए मैं ज़रूर कहूँगा कि अपने आप से बात करना सीखे। अगर ये भी आपको नहीं हो रहा है तो दूसरा तरीका मनोविज्ञान में इस्तेमाल करते हैं कि आपके अंदर जो भी भावनाएं हैं वो आप किसी कागज़ के ऊपर निकाल लो, ठीक है, हाँ, लिखना चाहिए उसको कि जो भी आपको फील हो रहा है, कि समझो आपको कोई परेशान कर रहा है आपके ऑफिस स्टेशन में या घर में, जो भी आपको समस्या है या आपकी अपनी आदतें हैं जिसकी वजह से आप उसको कागज़ के ऊपर लिखो, लिखते जाओ।
बराबर, कुछ लिखना चाहिए। हम्म।
सबसे अच्छा तरीका जो हमने Brahma Kumaris में देखा है, जो बहुत इफ़ेक्टिव रहा है, इसके ऊपर बहुत प्रयोग हो चुके हैं कि हम लोगों को कहते हैं कि जब अगर आप मेरे से ब-, बताने में भी आपको संकोच आ रहा है, कई बार ऐसे इश्यूज रहते हैं, पर्सनल इश्यूज रहते हैं कि शर्म के मारे लोग वो भी नहीं बताना चाहते हैं, तो मैं कहता हूँ कागज़ के ऊपर तो लिखो और वो कॉन्फिडेंशियल कागज़ आपके पास ही रहेगा। इसका फ़ायदा ये होता है कि जब आप अपनी बातों को जो आपके मन के अंदर है या दिल में है उसको कागज़ पर उतारते हो तो आपको क्लैरिटी मिलने लगती है। आप उसी बात को साक्षी होके देख रहे हैं। दो बातें साइमल्टेनियसली हो रही है।
हम्म।
एक, आपके अंदर जो भी भावनाएं है उसको जैसे बाहर निकालते हैं ना तो वो एक हल्कापन आ जाता है कि वो बाहर कागज के ऊपर आ गए। और दूसरी बात, उस परिस्थिति को मैं साक्षी होके देख रहा हूँ, अच्छा ये परिस्थिति है, ये सिचुएशन है, तो इसका ये सॉल्यूशन है। तो मेरे पास क्लैरिटी आने लगती है, स्पष्टता आने लगती है, जो बगैर लिखे नहीं आ सकती अनलेस आप यहाँ पे क्लियर हो।
ठीक है।
और मेजॉरिटी ये लोग इमोशनल क्लाउडिंग होता है, उनके अंदर बहुत सारे इमोशंस होते हैं, भावनाएं रहते हैं और ये बादलों की तरह रहते हैं।
हम्म।
जैसे जब बादल आता है या कोहरा आता है तो हमको स्पष्ट कुछ दिखाई नहीं देता।
जी।
जिनको लिखने की आदत है, ऐसे कई लोग हमने देखे हैं जो बहुत अच्छे ऑर्गेनाइज्ड पर्सनालिटी जिसको हम कहते हैं, रोज़ दैनंदिनी लिखते हैं, रोज़ रात को सोने के पहले वो लिखते हैं, डायरी लिखने की आदत रहती है, तो वो अपने जीवन के प्रति स्पष्ट रहते हैं कि सुबह से लेकर रात तक आज मेरे जीवन में क्या हुआ, कहाँ मेरी गलतियाँ हुई, कहाँ मैंने ज़ोर से बात की, कहाँ मैंने गुस्सा किया, और कहाँ मुझे अच्छे लोग मिले मेरे साथ।
हम्म। डायरी लिखने की आदत। जी।
तो वो लोग रात को जो पोता मिल कहो या जमा खर्च वो पूरा लिखते हैं, उससे उनको अपने आप को इवेल्युएट करना इजी होता है। और एग्जैक्टली ये राजयोग में हमको परमात्मा सिखाते हैं।
जी। कि इस तरह से हमें अपना अकाउंट रखना चाहिए।
हाँ, और यहाँ पे हमने बहुत अच्छे प्रयोग किए। हमने तो ऐसे कंपटीशन लिखी कि बच्चों के साथ किया, बड़ों के साथ भी करना चाहिए ऐसे मुझे लगता है।
हम्म।
मैंने खुद ये अभ्यास किया, इसलिए मैं शेयर कर रहा हूँ कि रोज़, अगर रोज़ नहीं हो सकते तो हम कहते हैं हफ्ते में दो तीन दिन तो आप परमात्मा को खत लिखो, लेटर टू गॉड।
हाँ, बहुत सुंदर।
ये लेटर टू गॉड जो कंसेप्ट है ना, इतना अच्छा कंसेप्ट है कि परमात्मा जो सर्वशक्तिवान है, ज्ञान का सागर है, उसको आप खत लिख रहे हो, दिल की सभी बातें लिख दो, क्योंकि वो पतित पावन है, वो अविनाशी सर्जन है, है ना।
हम्म। हम्म।
शरीर की बीमारी के साथ आत्मा की बीमारी को भी वो ठीक कर सकता है। तो उसको खत लिखते लिखते हमने देखा बहुत लोग हल्का महसूस करने लगे।
यानी अगर हम किसी से बात नहीं कर सकते हैं तो एटलीस्ट हम लिखकर भी उससे हल्का हो सकते हैं।
हाँ, हल्का हो सकते हैं और उससे आपको क्लैरिटी मिलेगी और आपको उसमें से समाधान स्वयं आ जाएगा।
जी।
लेकिन सबसे अच्छा मैं कहूँगा ये दोनों को भी इस्तेमाल करें तो नथिंग लाइक it.
ठीक है।
जैसे मेरे पास जब आते हैं तो मैं ये सभी टेक्निक्स का इस्तेमाल करता हूँ और मैंने देखता हूँ कि बेस्ट टेक्निक जिस पर्सनालिटी के साथ जैसी है वैसे सूट होती है ना, तो वो कमाल हो जाते हैं।
यस। हम्म। हम्म। हम्म।
अल्टीमेटली हमारा लक्ष्य है कि वो परमात्मा से डायरेक्ट शक्तियों को प्राप्त करे।
हम्म, जी।
ये राजयोग में सिखाया जाता है। तो डायरेक्ट परमात्मा से शक्ति आती है ना, तो किसी सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम ये चाहते हैं राजयोग में कि हर व्यक्ति बिना किसी सहारे के अपने समस्याओं को खुद सुलझाए और परमात्मा की मदद से ये संभव है, ऐसा हमारा अनुभव है।
जी।
ज़रूर मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि जब आपको मदद की ज़रूरत है और जब आप वो शक्ति नहीं ले पा रहे हो, तब आपको ज़रूर किसी न किसी का सहारा लेना ही चाहिए।
आपने ये बात सही कही कि हम लोग अगर किसी से बात नहीं कर सकते तो लिखना चाहिए। हमारा अपना स्ट्रगल रहता है, हम परमात्मा से डायरेक्ट मदद नहीं ले सकते तो किसी और से ले सकते हैं। कई ऐसे भी लोग हैं कि जिनको पढ़ना भी बहुत अच्छा लगता है, तो क्या हम किताबों से भी ऐसी कुछ मदद ले सकते हैं या सिर्फ फिर अपने अंदर ही इंटैंगल रहेंगे?
क्लैरिटी ज़रूर आपको मिलती है, लेकिन फिर आप क्या पढ़ रहे हो उसके ऊपर भी है, क्योंकि पढ़ना केवल पढ़ना नहीं होता है, पढ़ने के बाद उसके ऊपर चिंतन होता है, उसके ऊपर फिर उसका अर्थ निकाला जाता है, जो भी बताए गए सॉल्यूशन उसको इस्तेमाल करना आना चाहिए अच्छी तरह से, ठीक है ना।
हाँ, अच्छा। जी। ठीक है।
तो पढ़ना ज़रूर चाहिए जो पॉजिटिव सॉल्यूशंस है, लेकिन जो अनुभवी व्यक्ति होते हैं उनको पता रहता है कि कौन से समय पे कौन सी दवाई काम करती है।
हम्म।
जैसे मैंने देखा है कि कई लोग केमिस्ट से दवाई ले लेते हैं, उनको पता है, या फार्मासिस्ट होता है उनको पता है कि ये बीमारी में ये दवाई काम करती है, लेकिन अगर उसका डोज बराबर नहीं है वो दवाई आपके पर्सनालिटी के अनुसार नहीं है, तो इफ़ेक्ट के बजाय साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है और नुकसान भी दे सकते हैं।
हम्म। जी। जी। हम्म। यानी पढ़ना भी हमें क्या चाहिए, कौन सा साहित्य पढ़ना चाहिए, पढ़ने के बाद भी अगर हम अपने ही विचारों के एक ही पैटर्न में खोए हुए हैं तो शायद वो वर्क नहीं करेगा, तो इससे बेटर है।
हाँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे पास ये भी पेशेंट आते हैं, वो किसी किताब को पढ़ के कोई दवाई कोई नुस्ख चालू कर देते हैं और फिर प्रॉब्लम बढ़ जाता है। टीवी देख के, टीवी के ऊपर कई सारे ऐसी चीज़ें आती है जो इस्तेमाल करते हैं, उससे भी प्रॉब्लम हो सकता है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो हम कहेंगे कि सेफ रहे, है ना, अननेसेसरली एक्सट्रीम माना ऐसे प्रयोग ना करें कि जिससे आपको नुकसान हो सकता है।
जी, हम्म।
And there is no alternative to meeting a right and professional person को ज़रूर मिलना चाहिए।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
ये किसी को भी हो सकता है, इवन हम भी डॉक्टर्स हैं, जब हम भी बीमार पड़ते हैं तो हम अपना इलाज जितना हो सके खुद नहीं करते, हम दूसरे प्रोफेशनल के पास जाते हैं।
जी।
नहीं तो क्या होता है, हमारे से भी हम भी परिस्थिति को साक्षी होकर अच्छी तरह से नहीं देख पाते हैं।
नहीं देख।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम प्रोफेशनल सही व्यक्ति को मिले। There is no alternative. ये प्रश्न तब आता है कि जब वो संकोच वाली पर्सनालिटी कुछ कर नहीं पाते, तब हम क्या करना चाहिए, पर अल्टीमेटली आपको सही व्यक्ति को ही मिलना चाहिए।
हम्म, हम्म। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अभी हम कर्मों के बारे में ही बात कर रहे थे कि जब हम कर्मों के अपने अ, फल में इंटेंगल हो जाते हैं, इधर वो बुरा या अच्छा फल, जो भी फल है, लेकिन बुरे फल के समय हमको बहुत तकलीफ़ होती है उसमें से निकलने में। ये बात पे चर्चा करते करते मुझे कई चीज़ें सामने मेरे आ रही थी कि कई लोग कहते हैं कि हमारे पूर्वजों का हमारे ऊपर इफ़ेक्ट है और इसलिए ये सब हो रहा है हमारे साथ में। यानी कहीं ना कहीं हमारी जिम्मेदारी ख़त्म हो जाती है कि हमारे कर्मों का फल है, जब हम कहते हैं हमारे पूर्वजों का हमारे ऊपर इफ़ेक्ट है या कुछ ऐसा है, हमारे पहले के लोग कुछ करके गए हैं, हम हमारी जिम्मेदारी भूल जाते हैं कि हमने किया हुआ है।
हमने देखा है कि जब कोई गलती होती है तो हम दूसरों को दोष देने के लिए हमेशा तैयार होते हैं, और जब अच्छा काम होता है तो क्रेडिट लेने को तैयार होते हैं।
हम्म, हम्म,
मुझे ऐसे लगता है कि पूर्वजों ने किया है, किसी और ने किया है, या और कुछ भी कारण हो, रियलिटी या वास्तविकता ये है कि आपके ऊपर वो एनर्जी का इफेक्ट आ रहा है। सिंपल है, माना हम ज़्यादा कॉम्प्लिकेट ना करते, सिंपल शब्दों में कहे कि आप अपने स्वयं के साथ कंफर्टेबल है, खुद के साथ, नंबर वन।
हम्म, हम्म,
दूसरा, क्या आप दूसरे लोगों के साथ कंफर्टेबल है? नंबर थ्री, आपके जीवन में जो भी परिस्थिति आती है क्या आप उसके साथ आप कंफर्टेबल है? माना आप स्टेबल है, स्थिर है, प्रसन्न है। अगर इसमें से कहीं पर भी आपकी अवस्था हलचल में आती है तो आपको अपने को देखना चाहिए। पास्ट या भविष्य में जाने के बजाय वर्तमान में रहकर अपने आप को चेक करें कि चलो पूर्वजों ने किया या किसी और ने किया है, लेकिन अगर आप पॉजिटिव है, हम फिर से उसी बात के ऊपर आते हैं कि अगर आप पॉजिटिव है तो दो बातें होगी।
जी।
अगर वो एनर्जी आ भी रही है कहीं से, जैसे कि पास से आ रही है आप कह रहे हैं या किसी और से आ रही है, तो उसका इफेक्ट आपके ऊपर कम आएगा या ना के बराबर आएगा।
हम्म। जी। हम्म।
और आपके द्वारा वो निगेटिव एनर्जी निकलने के बजाय आप पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं तो नया अकाउंट नहीं बनेगा।
जी।
होता क्या है कि अगर ये समझो आप कह रहे हैं कि हमने कुछ नहीं किया पर पूर्वजों से आ रही है या कोई और मेरे को भेज रहा है एनर्जी, अगर वो निगेटिव एनर्जी मेरे पास आ रहा है और मैं भी निगेटिव एनर्जी कर रहा हूँ, तो दो चीज़ें साइमल्टेनियसली हो रही हैं।
हम्म। हम्म।
एक तो वो निगेटिव एनर्जी का इफेक्ट और मैंने नया निगेटिव एनर्जी जनरेट किया, तो प्रॉब्लम बढ़ता है।
हम्म। जी।
और फिर कहते हैं कि पता नहीं बहुत दिन हो गए ऐसा क्यों हो रहा है। फिर हम ऐसे लोगों के पास जाते हैं जो क्लेम करते हैं कि हम आपकी ये निगेटिव एनर्जी को दूर कर देंगे।
जी, जी। बहुत सारी विधियाँ भी बताते हैं।
हाँ, और मेरे को ऐसे लगता है कि ये, ये फियर है, ये जो डर है ना, ये डर का लोग फिर फायदा उठाते हैं।
हम्म। जी।
डर का बिजनेस है ये। मुझे ऐसे लगता है कि यस सिचुएशन है, मैं सिचुएशन को ना नहीं कह रहा हूँ।
जी।
जीवन में जब कई बार समस्या आती है, मैंने ऐसे लोग देखे हैं, वो कहते हैं कि डेढ़ महीने से हम इलाज कर रहे हैं, उसको उल्टी हो रहा है, रुक नहीं रहा है, सब रिपोर्ट आए नॉर्मली, क्यों हो रहा है समझ में नहीं आता है।
जी।
तो एलोपैथी में हम कहते हैं कि जब सब कुछ करने के बाद नहीं होता है तो मन का खेल है, ठीक है ना, माइंड गेम है।
जी, जी।
पर कुछ लोग उसको मानना कठिन होता है, तो फिर वो सोचते कुछ तो और कहीं से आ रहा है, तो वो निगेटिव एनर्जी कोई तो भेज रहा है, ऐसे संकल्प आने चालू होते हैं।
जी। और कहीं से आ रहा है,
कई लोग कहते हैं कि ये फलाने ग्रह की ऊर्जा है, ये ग्रह का इफेक्ट आपके ऊपर आ रहा है, हाँ वो एक कोई तो गलत दशा चल रही है जिसके वजह से ऐसा आ रहा है।
वो वैसी दशा चल रही है। हम्म।
मैं इन बातों में जाने के बजाय मैं ये कहता हूँ सोल्यूशन क्या है, अगर आ रही है तो मेरा काम क्या है।
तो राजयोगा में हम कोई विधि नहीं करते हुए राजयोग ऐसी क्या विधि है कि जिससे के थ्रू हम इसको ख़त्म कर सके, तो उसके लिए स्पेशल कुछ मेडिटेशन है?
मैं एक स्पेशल मेडिटेशन में आपको ये बताता हूँ मेरे जीवन का अनुभव।
हाँ। हाँ जी।
जब हम ज्ञान में चले तो ज्ञान का जो जीवन है, राजयोगी जीवन, उसमें हम सुबह चार बजे उठ के ध्यान करते हैं, हमारा भोजन पवित्र है, शुद्ध है।
हम्म। हम्म।
तो हमारे घर वालों को लगा कि ये अभी ब्रह्मा कुमारी गया तो ये सन्यासी हो जाएगा, तो उनके बहुत सारे संकल्प चले, उन्होंने बहुत सारे प्रयोग किए। और उसमें का एक प्रयोग जो मैं हमेशा शेयर करता हूँ, मेरे ग्रहों की शांति करने के लिए चार पंडित बुलवाए हमारे लौकिक माता जी ने, और बहुत बड़ा यज्ञ रचा।
हम्म। जी।
और मुझे बचपन से भक्ति मार्ग का ऐसे संस्कार नहीं था, तो मुझे थोड़ा विचित्र लगा कि मेरे लिए सब करने की क्या ज़रूरत है।
हम्म।
तो मैंने वो जो पंडित थे उनको पूछा कि ये सब क्यों करना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि ये जो ग्रह रहते हैं उनका हमारे ऊपर जो प्रभाव रहता है तब हम क्या करते हैं हमको पता नहीं चलता है।
जी। जी।
तो मैंने उनको एक ही सवाल पूछा कि ग्रह जड़ है या चैतन्य है? तो उन्होंने कहा ग्रह तो जड़ है। फिर मेरा अगला सवाल आत्मा जड़ है या चैतन्य है? तो उन्होंने कहा आत्मा चैतन्य है। फिर मैंने कहा जड़ का चैतन्य के ऊपर प्रभाव पड़ेगा या चैतन्य का जड़ के ऊपर?
तने का जड़ पर।
क्योंकि शास्त्रों में ऐसा गायन है कि संकल्प से सृष्टि रची जाती है।
जी।
ये बहुत बड़ा सिद्धांत है, भगवत गीता में भी ये श्लोक आया है कि कैसे संकल्प से सृष्टि पैदा होती है, कि परमात्मा ने संगम युग पर ब्रह्मा के द्वारा नई सृष्टि की स्थापना की, इसलिए परमात्मा को त्रिमूर्ति कहते हैं।
हम्म। जी।
स्थापना, पालना और परिवर्तन ये परमात्मा का कार्य है। तो मैंने कहा संकल्प की सृष्टि है, अगर उनका प्रभाव पड़ता है तो हमारा भी उनके ऊपर प्रभाव पड़ता है। तब वो थोड़ा चुप हो गए, पर वो यज्ञ वगैरह होने के बाद में मैंने उनको कहा कि आप हमारे ब्रह्मा कुमारी आश्रम पर चलो, तो वो भी देखना चाहते थे क्या है।
हम्म।
तो वो जो पंडित ब्राह्मण था उसको हमने बाबा के कमरे में बिठाया और वो बाबा का किरण वाला चित्र था। तो मैंने कहा परमात्मा एक प्रकाश है, हम सब मनुष्य आत्माओं का पिता है और उससे हमको शक्ति मिलती है।
जी।
तो वो ब्राह्मण पंडित जो मेरी शांति करने आया था वहाँ पे बहुत देर तक शांति से बैठा रहा और बाहर आके कहने लगा कि डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे यहाँ पर लाया, मेरे दो साल का टेंशन दो मिनट में ख़त्म हो गया।
जी।
तो जो मेरी शांति करने आया था परमात्मा की याद से, उससे खुद को शांति मिल गई और मेरा कुछ नुकसान नहीं हुआ, मैं तो जैसे चल रहा था वैसे ही चल रहा था।
<laughs> जी।
और वो जो मंत्र वगैरह उन्होंने पढ़े मेरे ऊपर उसका कोई इफेक्ट नहीं आया।
क्योंकि आप नहीं मानते थे या आपको जैसे एक सही राह मिल गई थी, पर बहुत से ऐसे लोग हैं जो डायलेमा हैं जिनके लाइफ में वो ये भी पसंद करते हैं, साथ-साथ में दूसरी बातें मतलब उनमें भी विश्वास थोड़ा-थोड़ा अभी भी है उनका।
हाँ। हम्म।
तो ऐसे लोगों को आप क्या सलाह देंगे कि कुछ एक जगह से अगर हम लेते हैं तो हमें उससे क्या फ़ायदा होता, या अगर हम बहुत जगह पे लड़खड़ाते हैं तो उससे क्या होता है?
मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आपको अगर पानी चाहिए तो पचास जगह पे एक एक फुट नहीं खोदना चाहिए, एक ही जगह पे पचास फुट खोदोगे तो पानी मिलेगा। आप जो कह रहे हैं ना बदलने वाले लोग, आज इधर गए इधर काम हो जाएगा, नहीं तो उधर हो जाएगा, ये लोग की कहीं स्थिर आस्था नहीं होती है।
हम्म।
मुझे इतना पता है कि अगर हम पॉजिटिव है अंदर से और हम निरंतर पॉजिटिव रहते, ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव रहते, तो परिस्थिति जो भी आनी है, कर्मों की वजह से आओ या और किसी कारण की वजह से आओ, हम उसमें अपने आप को सेफ रख सकते हैं।
जी।
जो भी विधियाँ करते हैं लोग, अभी उसमें सफलता है नहीं सफलता है, मैं एक साइंटिस्ट हूँ, हम डबल ब्लाइंड स्टडी के बगैर इसको मानते नहीं कि, क्योंकि हम ये मानते हैं कि सौ में से 33% लोगों में आप सिर्फ विश्वास के आधार पर ठीक हो जाते हैं उनकी प्रॉब्लम।
हम्म। हम्म। जी।
इसको हम प्लासिबो इफेक्ट कहते हैं। तो साइंटिस्ट इन बातों को नहीं मानते हैं।
हम्म।
चलो मान के भी चलो कि इन लोगों के पास शक्ति है, वो एनर्जी, पर वो अल्टीमेटली जो सॉल्यूशन मिलने वाला है एनर्जी से मिलेगा।
जी।
उसका परमानेंट इलाज यही है कि हमको पॉजिटिव बनना है अंदर से, हमारा मन सकारात्मक हो। तो इन लोगों के पास जाने के बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, ऐसे लोग भी हमारे पास आते हैं जिन्होंने बहुत कुछ किया फिर भी नहीं समझ में आ रहा है क्या हो रहा है, प्रॉब्लम्स तो वैसे ही बना है।
जी।
तो मैं ये कहता हूँ कि जो मैनेजमेंट में भी कहते हैं, आपने अगर नाम सुना स्टीवन कोवे करके, बहुत बड़े मैनेजमेंट गुरु है जिन्होंने काफ़ी सारे किताबें लिखे, उन्होंने भी कहा है कि परिस्थिति के ऊपर हमारा कोई कंट्रोल पर से डायरेक्टली नहीं है, हमारा एक ही कंट्रोल है हमारे विचारों के ऊपर, जो आध्यात्मिकता कहते हैं।
जी। जी।
तो हम अपनी ऊर्जा को जितना सकारात्मक बनाए रखेंगे, आज तक जितने भी सफल लोग होके गए, अगर आप उनकी जीवन पद्धति को देखो तो ऐसे नहीं कि उनके जीवन में कोई समस्या नहीं आई थी, समस्या बहुत थी, लेकिन उनकी एनर्जी उन्होंने पॉजिटिव रखी, जिसके वजह से उस परिस्थिति पर उन्होंने विजय प्राप्त की।
जी। नहीं। जी।
उनके ऊपर भी इफेक्ट आया। पर मैं यही कह रहा हूँ कि बाहर कहीं और जगह पे जाने के बजाय आप अपनी ऊर्जा को सकारात्मक बनाए रखें, और स्वयं की ऊर्जा को सकारात्मक बनाने का सबसे अच्छा तरीका है ध्यान करना, मेडिटेशन करना।
ठीक है।
और मेरा ये खुद का अनुभव है, जब ऐसी परिस्थितियाँ जीवन में आई, जब हम ध्यान में रहते हैं और परमात्मा की शक्ति को अनुभव करते हैं, तो अपनी खुद की शक्ति और परमात्मा की शक्ति की वजह से हम उस परिस्थिति में या तो विजय प्राप्त करते हैं या फिर उस परिस्थिति का जो हमारे ऊपर इफेक्ट आने वाला होता है, जो हमने कहा ना पत्थर की लकीर, वो रेत की लकीर बन जाती है, और रेत की लकीर है तो पानी की लकीर हो जाती है, तो इफेक्ट कम आता है और हम उस परिस्थिति से निकल पाते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। पानी के बन जाते। आज हम जो ये बात कर रहे थे कि हमारे कुछ पिछले इफ़ेक्ट्स होंगे, कुछ पूर्वजों के इफ़ेक्ट्स होंगे, उसके बारे में आप हमें थोड़ा मेडिटेशन में अगर गाइडेंस देंगे तो शायद मुझे लगता है हमारे दर्शक मित्रों को भी इसकी काफ़ी मदद हो सकती।
ज़रूर अलर्ट होके बैठेंगे, अपने आप को बिल्कुल हल्का छोड़ेंगे, सिर से लेके पाँव के अंगूठे तक संपूर्ण शरीर बिल्कुल हल्का छोड़ देंगे और महसूस करेंगे कि मेरे दोनों हाथ, पैर, छाती, पेट, चेहरा और गर्दन बिल्कुल हल्का होते जा रहा है, शांत और रिलैक्स। ध्यान दो आंखों के बीच में जा रहा है और महसूस करेंगे कि हम एक सुंदर दिव्य प्रकाश दो आंखों के बीच चमक रहे हैं। ये शरीर भारी है पर हम बिल्कुल हल्के हैं और हम शांत स्वरूप हैं। मैं एक दिव्य प्रकाश इस शरीर का मालिक हूँ।
परमात्मा की संतान हूँ। परमपिता परमात्मा शिव बाबा एक ज्योति स्वरूप है और उनका दिव्य प्रकाश आशीर्वाद के रूप में मेरे अंदर प्रवेश कर रहा है। महसूस करें, एक नीले रंग का प्रकाश मेरे अंदर प्रवेश कर रहा है और मेरी पॉजिटिव एनर्जी बढ़ते जा रही है। मैं शांत होते जा रहा हूँ। मैंने आज महसूस किया कि पूर्वजों से या और कहीं से भी कोई भी ऊर्जा अगर मेरे पास आ रही है, उस नकारात्मक ऊर्जा को मैं अपने आप से दूर रख सकता हूँ। अगर मैं अंदर से पॉजिटिव हूँ, परमात्मा सदैव मेरे साथ है, तो ये ऊर्जा मेरा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती है। मैं निर्भय हूँ और निश्चिंत हूँ, क्योंकि सर्वशक्तिवान मेरे साथ है। उसकी शक्ति की वजह से मैं स्वयं को भी एक शक्तिशाली आत्मा महसूस कर रहा हूँ। मैं ईश्वरीय संतान, उस सर्वशक्तिवान की संतान, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। जीवन की कोई भी परिस्थिति में मैं अपना धैर्य बना सकती हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। मैं अपनी सकारात्मकता को कभी नहीं छोड़ूंगी, सदैव पॉजिटिव रहूंगी। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मेरे अंदर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होते जा रही है। मेरा मन और शरीर एकदम शांत होते जा रहा है। मैं बिल्कुल स्वस्थ महसूस कर रही हूँ, शांत, स्वस्थ और प्रसन्न हूँ। om shanti शांति शांति है।
बहुत बहुत धन्यवाद आज के आपके पूर्ण मार्गदर्शन के लिए।
Thank you,
बहुत सी बातें आज आपसे फिर से जानने को हमको मिली कि कैसे पूर्वजों के भी अगर इफ़ेक्ट होंगे तो हम उसको कैसे कम कर सकते हैं। अगर हमारे पास पॉजिटिव एनर्जी का सोर्स होगा तो हम उस एनर्जी को भी रोक सकते हैं। ये सभी बातें आज आपसे फिर से जानी, बहुत बहुत अच्छा लगा हमको।
thank you.
दोस्तों, आज के पूरे एपिसोड में डॉक्टर सचिन ने हमको बहुत ही गहराई से ये चीज़ बताई कि अनेक जगह पर जाने के बजाय अगर हम एक ही जगह पर पूरी तरह से एकाग्र हो जाए, एक ही जगह पर अगर हम अपना ध्यान पूरा लगा दें तो शायद हमको उसमें से बहुत सारी प्राप्तियां हो सकती है। आप इसका प्रयोग कीजिए। हम फिर से मिलेंगे एक नए सीक्रेट के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।